इस वीडियो में हम different types of render machine का बात करेंगे। सबसे पहले हम जनरल वर्क स्पेस में एंटर कर लेंगे। ऑलरेडी हमारा क्यूब वहाँ पे प्लेस्ड है। शिफ्ट ए प्रेस करके एक प्लेन डाल देंगे। एस प्रेस करके थोड़ा सा स्केलिंग कर लेंगे। अभी अपना जो क्यूब है उसको ऊपर थोड़ा सा उठाएँगे। जी प्रेस करके जेड प्रेस करने से उसे ऊपर उठा सकते हैं। अभी एक मंकी डालेंगे सिमुलेशन चेक करने के लिए। शिफ्ट ए मैश मंकी, उसे थोड़ा सा साइड आउट करेंगे, जी करके मूव करेंगे और उसको जी प्रेस करके जेड डायरेक्शन में थोड़ा सा अप करेंगे। अभी हमारा ऑलरेडी सीन प्रिपेयर हो गया है रेंडर चेक करने के लिए। अपना रेंडरिंग में तीन मशीन रहते हैं, Evee, work bench and cycle. सबसे पहले हम ईवी चेक करेंगे। ईवी है वो सबसे फास्टेस्ट रेंडर मशीन है, पर सबसे एक्यूरेट नहीं है। सबसे एक्यूरेट अपना साइकिल से जो रे ट्रेसिंग रेंडरिंग करता है। ये शेडो बेस्ड रेंडरिंग है, तो इसमें जब हम रेंडर करेंगे तो कैसा दिखेगा, हमें सभी चीज़ का शेडो दिख रहा है, इस तरह का रहेगा। अभी हम इसमें अगर मटेरियल ऐड करेंगे तो क्या डिफरेंस रहेगा वो भी हम देख सकते हैं। सबसे पहले क्यूब को सिलेक्ट करके मटेरियल में जाएंगे। मटेरियल में ऑलरेडी हमारा ब्रांड न्यू मटेरियल दिया हुआ है। कलर हम वही रखेंगे, मेटालिक, इसको 100% मेटालिक बना देंगे और इसका रफनेस ज़ीरो कर देंगे ताकि रिफ्लेक्टिव सरफेस बन जाए। अभी हमारा रिफ्लेक्टिव सरफेस बन चुका है। अभी जो हमारा मंकी है वो मंकी को हम एक और मटेरियल देंगे। यहाँ पे मटेरियल में जाके न्यू मटेरियल देंगे, इसका कलर चेंज कर लेंगे। कलर हमने कर लिया है रेड। अभी आप देख सकते हैं इसका रिफ्लेक्शन इसमें दिख नहीं रहा है, जबकि ये मेटालिक मटेरियल है और अपना सीन कुछ इस तरह से दिख रहा है ईवी में। अभी हम रेंडर मशीन चेंज करके वर्क बेंच में जाएंगे। वर्क बेंच में नॉर्मल अपना व्यू रहता है, ब्लैक एंड वाइट टाइप। इसमें कोई कलर भी नहीं दिख रहा है, ये मेटालिक है और ये कलरफुल है, फिर भी हमें इसमें से कुछ नहीं दिख रहा है। ये वर्क बेंच है। अगर वर्क बेंच में हम जाके इसका सिमुलेशन चेक करें तो यहाँ पे हम मैट कैप में अलग-अलग टाइप का दे सकते हैं, जस्ट फॉर चेकिंग पर्पस।
ये एक काम ईवी में भी हो सकता है, हम जनरली ईवी यूज़ करते हैं। अभी हम अपना फाइनल और सबसे एक्यूरेट देखते हैं, वो है साइकिल्स। साइकिल्स को काफ़ी स्लो है, इसलिए परफॉर्म होने में थोड़ा टाइम लगता है। अभी हम रेंडरिंग में जाएँगे, रेंडरिंग में आप देख सकते हैं साइकिल्स में पूरा का पूरा रिफ्लेक्शन देख रहे हैं, देख सकते हैं। देखिए पूरा का पूरा एज अ ग्लास सरफेस पूरा का पूरा रिफ्लेक्शन हमें दिखा रहा है। ये जो क्यूब है अपना वो ग्लास बन चुका है। अगर इस क्यूब को हम अप डाउन करके चेक करेंगे ना तो हमें इसमें प्लेन का भी व्यू दिखेगा, पर ये थोड़ा सा स्लो है। पर सबसे ज़्यादा यूज़फुल यही है क्योंकि इसमें हमें एक्यूरेट डिटेल मिलती है और आपका डिसीजन मेकिंग भी इसमें अच्छा रहता है। पर as per your computer speed ये थोड़ा स्लो और फास्ट हो सकता है। तो हमने तीन टाइप के रेंडरिंग देख लिए। रेंडरिंग मशीन में ईवी है जो सबसे फास्टेस्ट है, वर्क बेंच है और साइकिल से। साइकिल से वो सबसे एक्यूरेट है और सबसे स्लो है। ईवी है वो सबसे फास्टेस्ट है और उसमें हमें ज़्यादातर डिटेल मिल जाती है, तो हम इसका ज़्यादातर यही यूज़ करते हैं। जब हम फाइनल रेंडरिंग करनी होती है तब हम साइकिल का यूज़ करते हैं।